हेलो गाइस, आज हम बना रहे हैं अफ़गानी चिकन। चिकन को मैंने अच्छे से धोकर ले लिया है। फिर गैस पर भगोना रखा है। भगोने में खूब ढेर सारा तेल डालेंगे। तेल में हम जीरा, काली मिर्च, लौंग, बड़ी इलायची, जावित्री डालेंगे। फिर उसके बाद उसे तेल में डाल देंगे। तेल में डालने के बाद इधर हम प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, ये सबको अच्छे से काट के तैयार कर लेंगे। और लहसुन इसमें हम थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे ताकि उसका स्वाद अच्छा आए। फिर इसको हम भगोने में डालकर अच्छे से भूज लेंगे। और इसमें मैंने मूंगफली के दाने और बादाम डाले। आप चाहें तो इसमें काजू डाल दीजिए। फिर इसको एक हम मिक्सी जार में निकाल लेंगे। निकालने के बाद हम इसका एक फाइन पेस्ट बनाकर तेल में जीरा, काली मिर्च, बड़ी इलायची डालकर इस पेस्ट को हम इसमें डाल देंगे। पेस्ट को अच्छे से इसमें डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें तेज़ पत्ता ये सब भी ऐड कर लीजिए, पर मैंने अभी ऐड नहीं किया है। फिर इसको हम अच्छी तरीके से हिलाएँगे और इसको भूंज लेंगे कि जब तक ये तेल ना छोड़ दे। उसके बाद हमने मसाले ले लिए हैं, गरम मसाला, चिकन मसाला, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, इन सबको हम एक बाउल में निकाल लिया है। निकालने के बाद देखिए मसाला कितना अच्छे से भुज गया है, इसने तेल छोड़ दिया है। ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा आ रहा है। अभी अब इसमें हम क्या करेंगे, जो हमने चिकन धो के रखा हुआ है, अब इसमें हम इसमें चिकन सारा जो हमने निकाला वो डाल देंगे। चिकन डालने के बाद देखिए हम इसमें चिकन डाल रहे हैं। इस चिकन को डाल देंगे। चिकन डालने के बाद इसको मिलाएंगे थोड़ा सा अच्छे से। मिलाने के बाद हम इसमें जो हमने सारा जो मसाला बनाया था ये हम इसमें ऐड कर देंगे। नमक आप स्वाद अनुसार और अपने अनुसार ले सकते हैं। इसमें डालने के बाद फिर हम इसको अच्छे से मिलाएंगे। और ये देखिए अच्छे से मिलाने के बाद इसमें देखिए कितना हमने भूज लिया है, इसमें तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। फिर हम इसको ढक देंगे थोड़ी देर, फिर हम इसको मिलाएंगे। तो ऐसी दो तीन बार इसको चलाते रहिए जब तक जब तक इसको पकाएंगे जब तक कि ये तेल पूरा छोड़ ना दे। देखिए अब देखिए कितने अच्छे से पक गया, इसका कलर भी देखिए कितना अच्छा आ गया है। अब इस प्रोसेस इसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसको हम एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। देखिए कलर कितना अच्छा है, तेल एकदम अलग हो गया है और इसको प्लेट में निकाल के इसकी सर्विंग करेंगे। ये देखिए, अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my channel.